और आज का जो विषय है वो है बाट जोहते रहना। अब ये बाट जोते रहना, ये वो वाली बात नहीं है जो हम क्वाइट टाइम या तो परमेश्वर के वचन के समय में बैठते हैं और उस समय हम बाट जोते हैं परमेश्वर की बातों के लिए, शांत रहते हैं। पर ये कलीसिया के लिए अंतिम समय में परमेश्वर ने ये बात बोली है वचनों में, और वो ये बात है कि बाट जोते रहना। किस बात की? तो परमेश्वर यीशु मसीह के आने की। और ये बात परमेश्वर ने संसार को नहीं पर कलीसिया को बोली। कलीसिया को ये बात प्रकट की कि तुम उनकी बाट जोते रहना। और आज हम इन बातों पर गौर करने वाले हैं कि बाट परमेश्वर की कलीसिया को, आपको, मुझको, हम सबको जोते रहना है। बाट जोने वाले कौन है, कैसे होते हैं, ये हम देखेंगे और समझेंगे प्यारों। और जहां कहीं भी पवित्र आत्मा हमसे व्यवहार कर रहा है, हमें अपील कर रहा है, हमें हमारे अंदरूनी हिस्से को स्पर्श कर रहा है, तो हमें पवित्र आत्मा के सामने उन बातों को लाना है प्यारों। सबसे पहले परमेश्वर का वचन तीतुस की पत्री दूसरा अध्याय और तेरहवीं आयत में ये बात लिखी है, हम उसको पढ़ना चाहेंगे। अ, हो सकता है तो ही, ऐसा जरूरी नहीं है कि हर एक आयत रखी जाए। आप अपने पास बाइबल को रखिए, हर एक घर में जहां कहीं भी आप बैठे हो अपने बाइबल को खोलिए। ये व्यवस्था अच्छी है कि भाई स्क्रीन पर प्रभु के वचन आ जाते हैं, प्रभु के दास दासियां ये सब मेहनत करते हैं, काबिले तारीफ है आपकी मेहनत को। पर इसका मतलब ये नहीं कि हम हमारे बाइबल को बंद रखकर बैठे रहे। कृपया अपने बाइबल को अपने हाथ में लीजिए और कहिए कि मैं इन वचनों के द्वारा परमेश्वर की अगुवाई पाऊंगा और बहुत फलों को लाऊंगा। आमीन। ओके। तीतुस की पत्री दूसरा अध्याय और तेरहवीं आयत देखिए क्या कहते हैं, और उस धन्य आशा की, अर्थात अपने महान परमेश्वर और उद्धारकर्ता यीशु मसीह की महिमा के प्रकट होने की बाट जोते रहो। क्या लिखा है? बाट जोते रहो। मेरे पीछे बोल सकते हो, बाट जोते रहो। अपने दाहिने बाएं जो भी बैठा है उनको बोलिए, परिवारजनों को, बाट जोते रहो। अब किस किस बात की बाट जोते रहना है? उद्धारकर्ता यीशु मसीह की महिमा के प्रकट होने की। हालेलुया। जो अंतिम समय में बहुत आवश्यक बात परमेश्वर ने बताई है। बाट जोते रहने का मतलब ये नहीं कि हम ऐसे कहीं पर बैठ जाए और आसमान की ओर देखते रहे और ताकते रहिए, ओ प्रभु कब आएगा, सुबह से शाम तक ऐसे आसमान की ओर देखते रहे। नहीं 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 नहीं, ऐसी बात नहीं है प्यारों। यहाँ पर कुछ और बात प्रभु बताना चाहते। देखिए, इस बात को हम तीतस की पत्री दूसरे अध्याय में जो आप आयत पढ़ी उसके पहले जो लिखा है उससे हमें पता चलेगा। ग्यारहवीं और बारहवीं आयत देखिए क्या बताता है। प-, क्योंकि परमेश्वर का वह अनुग्रह प्रकट है जो सब मनुष्यों के उद्धार का कारण है। अभी हमने गाना गाया नहीं, वर्शिप के दौरान प्रभु के दास ने बहुत सुंदर तरीके से उस गाने को हमारे सामने रखा और सभी लोग जुड़ पाए कि नहीं, मेरी जो सजा थी तूने सह लिया, जो कीमत मुझे चुकानी थी वो तूने चुका दिया, जो दर्द मुझे सहना था वो तूने ले लिया। और ये बड़ा अनुग्रह मनुष्यों के उद्धार का कारण हुआ। और सब मनुष्यों का, सब मतलब जो कोई इस बात पर विश्वास करते वो। और लिखा है कि अब ये अनुग्रह क्या करता है कि हमें चेतावनी देता है। हालेलुया। हमें चेतावनी देता है। बोलिए अनुग्रह चेतावनी देता है कि हम क्या चेतावनी देता है कि हम, बोलिए हम अभक्ति और सांसारिक अभिलाषाओं से मन फेर कर इस युग में संयम और धर्म और भक्ति से जीवन बिताए। और बाद में तेरहवीं आयत में कंटिन्यू करके लिखा है कि और उस धन्य आशा की बाट जोते रहे। हालेलुया। पर ये जोते रहने के लिए क्या बात है? हमें अभक्ति, सांसारिक अभिलाषाओं से मन फिराना है। हमें जांचना है आज के संदेश में कि कौन सी ऐसी अभक्ति मेरे जीवन के साथ कनेक्ट है, कौन सी ऐसी सांसारिक अभिलाषा मेरे साथ जुड़ी हुई है। नहीं, इस बात को समझना है प्यारो। आ, लिखा है कि इंग्लिश में जो शब्द लिखा है संयम, धर्म और भक्ति, लिखा है कि सोबरली, राइचियसली एंड गॉडली। संयम, धर्म और भक्ति से जीवन बिताए। संयम के लिए शब्द जो है सेंसिबल, सेल्फ कंट्रोल्ड, नहीं लिखा है कि रूल our self properly, अपने जीवन को सही रूप से रूल करे, आगे बढ़ाए, अपने जीवन का को सही दिशा में ले जाए, रूल करे। दूसरा है राइचियसली, मतलब धर्म, मतलब न्यायी तरीके से। और तीसरा है भक्ति से जीवन बिताए। ये तीन महत्वपूर्ण बात। एक और बाट जोने की बात को हम और पढ़ लेना चाहते हैं। यहूदा की पत्री पहला अध्याय और सत्रह से पढ़ेंगे हम। यहूदा की पत्री पहला अध्याय, नए नियम में 341 नंबर का पेज है। लिखा है, पर हे प्रियो, तुम उन बातों को स्मरण रखो। देखिए यहाँ पर प्रभु का दास विश्वासियों को लिख रहा है और कह रहा है, हे प्रियो, तुम उन बातों को स्मरण रखो। किन बातों को स्मरण रखना है? कुछ बात बताई गई है, उन बातों को स्मरण रखो जो हमारे प्रभु यीशु मसीह के प्रेरित पहले ही कह चुके थे, कह चुके हैं। वे तुमसे कहा करते थे, क्या कहा करते थे? यस, पढ़िए बहुत ध्यान से, अपनी आँखों को खोल कर पढ़े। क्या लिखा है? पिछले दिनों में, मतलब आज का जो समय है उसकी बात है, पिछले दिनों में ऐसे ठट्ठा करने वाले होंगे जो अपनी अभक्ति की अभिलाषाओं के अनुसार चलेंगे। ठट्ठा करने वाले लोग अपनी अभक्ति की अभिलाषाओं के अनुसार चलेंगे। अनगॉडलीनेस, जो परमेश्वर जीवन चाहता है वो नहीं, पर अपनी मन मर्जी का जीवन, अपनी अभिलाषाओं से भरा हुआ जीवन जीने के लिए वो चलते चलायमान होंगे। वो अपने विचारों से, अपनी गंदी विचारशीलता से प्रभावित होकर जिएँगे। और लिखाएँगे ये वे हैं जो फूट डालते हैं। और इनके लिए क्या शब्द लिखा है? ये शारीरिक लोग हैं। मतलब अभक्ति की अभिलाषाओं से चलना शारीरिकता है। ये शारीरिक लोग हैं जिनमें आत्मा नहीं। और अब वापिस यही बात लिखी है, पर हे प्रिय, तुम अपने अति पवित्र विश्वास में उन्नति करते हुए, देखिए क्या करना है, अति पवित्र विश्वास में उन्नति करते हैं। आपको और मुझको जो विश्वास दिया गया है, जिसके जरिए आपने और मैंने जो उद्धार पाया है, कलीसिया ने जो उद्धार पाया है, वो विश्वास, वो पवित्र विश्वास कि यीशु ने मेरे लिए अपनी जान दे दी, कुर्बानी दी, मेरी, मेरे दुखों को उसने ले लिया, वो तीसरे दिन जीवित हो उठा। यह पवित्र विश्वास हमें उद्धार देता है, है ना। और ये पवित्र विश्वास में उन्नति करते हुए और पवित्र आत्मा में प्रार्थना करते हुए, देखिए विश्वास में उन्नति और आत्मा में प्रार्थना, ये बहुत महत्वपूर्ण दो अभिन्न अंग है एक विश्वासी व्यक्ति के। विश्वास में उन्नति और आत्मा में प्रार्थना लिखा है। ये दो कर कर आप अपने आप को परमेश्वर के प्रेम में बनाए रखो और अनंत जीवन के लिए हमारे प्रभु यीशु मसीह की दया की बाट जोते रहो। फिर से वही बात आ रही है कि बाट जोते रहो, मतलब प्रभु यीशु मसीह के आने की बाट देखते रहो, पर किस तरीके से? विश्वास में उन्नति करते हुए और आत्मा में प्रार्थना करते हुए। आत्मा में प्रार्थना कैसे की जानी चाहिए, ये अलग विषय, इसको लेकर हम बाद में कभी सिखाएँगे आपको। पर मूल जो पव-, महत्वपूर्ण बात है कि विश्वास में उन्नति, बोले विश्वास में उन्नति करना है।
पवित्र आत्मा में प्रार्थना करना है और इस प्रकार मुझे अपने आप को परमेश्वर के प्रेम में बनाए रखना है। यस, हमें परमेश्वर के प्रेम में अपने आप को बनाए रखना है प्यारो। हालेलुया। एक और बात हम पढ़ना चाहेंगे, पहला तीमुथि छह और चौदह। पहला तीमुथि छह और चौदह निकालिए। पहला तीमुथि छह और चौदहवीं आयत। हम्म, क्या लिखा है यहाँ पर कि तू, पौलुस यहाँ पर तिमोथी को कहते हैं, तू हमारे प्रभु यीशु मसीह के प्रगट होने तक, ओ, प्रगट होने तक, बोलिए यीशु मसीह के प्रगट होने तक। हाँ, हमारा यीशु मसीह एक बार प्रकट हो चुका है 2000 वर्ष पूर्व और फिर से वापस प्रकट होने वाला है। सुन रहे हैं आप लोग? पर मैं, मेरे पास परमेश्वर का कोई दूसरा वचन था जो दूसरी सेकंड मई को भय को लेकर, भय से छुटकारे को लेकर बोला था, उसमें मैं आगे कंटिन्यू करने वाला था। पर पवित्र आत्मा ने इस बात पर बोलने के लिए, कलीसिया को अगुवाई देने के लिए पता नहीं क्यों मुझे जोर दिया है, बर्डन दिया है। और इसीलिए मैं ये बात आपके सामने आज सुबह ही जो बातें प्रभु ने मेरे सामने रखी वो आपके सामने लाया है कि यीशु मसीह के प्रकट होने तक क्या करना है? इस आज्ञा को निष्कलंक और निर्दोष रख। इस आज्ञा को निष्कलंक और निर्दोष रख, मतलब अपने आप को निष्कलंक और निर्दोष बनाए रखना है। किस प्रकार से? तो आप देखो वो ही छठा अध्याय, उसमें चार से दस आयत मैं पढ़ता हूं आपके लिए। वो ही छठा अध्याय चार से दस, आप बहुत ध्यान से ध्यान रखिएगा प्यारो, बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं। छठा अध्याय और चार से दस। तो वह अभिमानी हो गया और कुछ नहीं जानता, वरन उससे विवाद और शब्दों पर तर्क करने का रोग है। देखो, विवाद और शब्दों पर तर्क करने वाले लोग इस समय में बहुत बढ़ते जा रहे हैं। आप अपने आप को बचाइए, अपने आप को बचाइए। विवाद क्या लिखा है और शब्दों पर तर्क करने का ये किस्म का रोग है, यह एक आत्मिक बीमारी है जो अंतिम समय में कब लग जाएगी पता भी नहीं चलेगा। विवाद और शब्दों पर तर्क करने का रोग, इन सब बातों से अपने आप को अलग रखिए। एक और जगह लिखा है कि इन बातों से अपने आप को अलग रख, वाद विवाद में उलझने वाली बात नहीं है। लिखा है क्यों? क्योंकि जिससे डाह मतलब ईर्ष्या, लिखा है झगड़े और निंदा की बातें और बुरे बुरे संदेह और मनुष्यों में व्यर्थ रगड़े झगड़े उत्पन्न होते हैं, जिनकी बुद्धि बिगड़ गई है और वे सत्य से विहीन हो गए हैं, जो समझते हैं कि भक्ति कमाई का द्वार है, पर संतोष सहित भक्ति बड़ी कमाई है।
लिखा है, आगे मैं पढ़ता हूं, क्योंकि न हम जगत में कुछ लाए हैं और न कुछ ले जा सकते हैं। आगे लिखा है, यदि हमारे पास खाने और पहनने को हो तो इन्हीं पर संतोष करना चाहिए। खाने और पहनने को हो तो इन्हीं पर संतोष करना चाहिए। पर जो धनी होना चाहते हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, अंतिम समय में प्रभु क्या बात आपसे बोल रहा है, हम कहाँ कौन सी रेस दौड़ रहे हैं और प्रभु कौन सी रेस दौड़वाना चाहते हैं, बहुत ध्यान से सुनिए। जो धनी होना चाहते हैं वे ऐसी परीक्षा और फंदे और बहुत सी व्यर्थ और हानिकारक लालसाओं में फंसते हैं, हानिकारक लालसाओं में फंसते हैं, जो मनुष्य को बिगाड़ देती है और विनाश के समुद्र में डुबा देती है। लिखा है कि बहुतों ने इसको प्राप्त करने के लिए बहुतों ने विश्वास से भटक कर अपने आप को नाना प्रकार के दुखों से छलनी किया है। अरे प्यारो, परमेश्वर है जो सब कुछ बहुतायत से देना जानता है। वो ही छठे अध्याय में अगर आप देखोगे तो सत्रहवीं आयत में लिखा है कि इस संसार के धनवानों को आज्ञा दे कि वे अभिमानी न हो और, और चंचल धन पर आश, चंचल धन, देखिए चंचल धन मतलब ऐसा धन वो नहीं है कि जो हमेशा एक बार आ गया है, भर गया तो वो भरा ही रहेगा, वो निकल जाएगा यूँ, उस पर आशा न रखे। लिखा है परंतु परमेश्वर पर आशा रखे जो हमारे सुख के लिए सब कुछ बहुतायत से, हमारे सुख को प्रभु को तय कर दे दो प्यारो। आप अपने सुख को मत तय कीजिए, प्रभु तय करेगा आपका सुख कहाँ पर है और वो आपको बहुतायत से उस दिशा में देगा और उसमें आशीष को पाओगे प्यारो। आप आपको पता होगा लूत और अब्राहम को अलग होने की बारी आई। परमेश्वर ने तय करके रखा था कि अब्राहम को ये भाग है, पर अब्राहम ने सामने से नहीं कहा कि नहीं नहीं मैं अपनी अभिलाषाओं से खींचकर उसने वो भाग नहीं मांग लिया, पर उसने नहीं ऑप्शन छोड़ा, विकल्प अपने भांजे भतीजे लूत को दिया कि भाई तू तय कर, तू जो हिस्सा जो दिशा पकड़ेगा मैं उसके विरुद्ध दिशा में जाऊँगा। और इस प्रकार हम प्रेम से शांति से अलग होंगे। और प्यारो, जब अब्राहम के हिस्से में जो आया वो बचा हुआ इस उसके भाग में आया और वो ही आज का इज़राइल है। हालेलुया। कितना आशीषित भाग है जो परमेश्वर ने उसे दिया। प्यारो प्यारो, जब हम अभिलाषा को छोड़ते हैं, जब हम, हम अपनी अभिलाषा को काटते हैं, तब पर, तब हम उस क्षेत्र में प्रवेश करते हैं जो परमेश्वर जिसमें हमें प्रवेश करवाना चाहते हैं। पर हम अगर अपनी अभिलाषा से भागते रहेंगे, भागते रहेंगे, पता है क्या होगा? हम वहाँ भागेंगे जहाँ प्रभु ने ठहरा है, वो पीछे रह जाएगा और हम आगे भागते जाएँगे, आगे भागते जाएँगे। मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि हमें प्रयास नहीं करना है, नहीं, प्रभु ज्ञान और बुद्धि देता है हमें और उसके मुताबिक आगे बढ़िए प्यारो। बहुत कुछ है, पर अपनी बुद्धि के सहारे मत आगे बढ़ना प्यारो। ये बहुत बड़ा टेम्पटेशन है अंतिम दिनों में लोगों को, लोग भटक गए और बर्बाद हो गए। अपनी बुद्धि से कभी मत चलना प्यारो।
लिखा है कि कई दुखों से अपने आप को छलनी किया है। बाट जोते रहने की बात है, निष्कलंक, ये आज्ञा की बात है। इन आज्ञाओं में निष्कलंक और निर्दोष रहे, ये जो बातें बोली है। नहीं, अभी हमने पढ़ा ये चार से दस आयत में कि ये सब बातों में हमें निर्दोष अपने आप को रखना है। हालेलुया। दूसरा, दूसरी एक आयत हम पढ़ना चाहेंगे, फिलिपियों की पत्री तीन और बीस। फिलिपियों की पत्री तीन और बीस लिखा है, पर हमारा स्वदेश स्वर्ग पर है और हम एक उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के वहां से आने की बाट जो रहे। कहां से आने की बाट जो रहे हैं? वहां से। कहां वहां से? स्वर्ग से। और मतलब वो स्वर्ग हमारा स्वदेश है। विश्वासियों का स्वदेश क्या है? स्वर्ग। इसका मतलब हम जहां पर रहते हैं अभी, वो क्या हुआ हमारे लिए? परदेशी, परदेश। आप और मैं परदेश है, परदेश में है। आप और मैं परदेशी है प्यारों, और हमें वहां पर जाना है और इसलिए वहां की तैयारी करनी है हमें। हम इस प्रकार जीवन जी रहे जैसे हमें यहीं रह जाना है, बस हमारे, हमारे बस यहीं दिन काटने हैं। प्यारो, सचेत हो जाइए। वह दिन जो सारे संसार पर आने वाला है अचानक हमारे पर ना आ जाए, और इसलिए हमें तैयार रहना है कि हम उसके सामने खड़े होने के लायक ठहर सके। प्यार, अपने आप को समझाइए, अपने आप को कहिए, बेटी बेटा तू किस दिशा में जा रहा है। I don't know किसके हृदय में ये बातें जा रही है, कौन इसको ग्रहण कर रहा है। अपनी अभिलाषा से चलना, शारीरिक बन जाने के बाद मैं प्यारो, अपने आप को ही देखते रहना, स्वकेंद्रितता, बस मैं, मैं और मैं और मेरा भला हो। प्यारो, यह कुछ अलग है, सिर्फ परमेश्वर के लोगों के साथ जुड़े रहने तक सीमित नहीं है, या तो प्रभु के दासों के साथ जुड़े रहने तक सीमित नहीं है, ये कुछ आगे ले जाने की बात है। देखिए, वो अभी आपको समझ में आएगा क्या आगे ले जाने की बात है। एक और आयत हम पढ़ना चाहेंगे, इब्रानियों उसका ग्यारहवां अध्याय, इब्रानियों उसका ग्यारहवां अध्याय, और यहां पर नौवीं आयत से मैं पढ़ता हूं आपके लिए। यह लिस्ट में नहीं है इसलिए यह आयत आपके सामने नहीं आएगी, आपके हाथ में हो तो आप निकाल कर पढ़िए। तीन सौ तेरह नंबर का पेज है नए नियम में, इब्रानियों की पत्री ग्यारह और नौ से पढ़े। विश्वास ही से उसने, मतलब अब्राहम, प्रतिज्ञा किए हुए देश में, पराये देश में परदेशी के समान रहकर इसहाक और याकूब समेत जो उसके साथ उसी प्रतिज्ञा के वारिस थे, तंबुओं में वास किया। मतलब यह हमारा तंबू है, हम परदेशी है, परमानेंट नहीं है यहाँ पर, टेम्पररी लाइफ है हमारी और टेम्पररी हम इस संसार में जी रहे हैं, पर हमारा स्वदेश वहां पर है, मतलब मूल स्थान हमारा वहां है जहां पर से प्रभु यीशु लेने आने वाले हैं। दसवीं आयत लिखा है, क्योंकि वह उस स्थिर नींव वाले नगर की बाट जोता था। देखिए, स्थिर नींव वाला नगर वो हमारे लिए है, स्थिर नींव वाला नगर वो हमारे लिए है, और वहां पर जाने के लिए हमें बाट देखना है। हालेलुया। एक और आयत इसी में तेरहवीं आयत से पढ़ेंगे, इब्रानी ग्यारह और तेरह से। ये सब विश्वास ही की दशा में मरे। विश्वास के शूरवीरों की बात की है यहाँ ग्यारहवीं अध्याय में शुरुआत से, जिन्होंने विश्वास करके अपने आप को समर्पित कर दिया प्रभु के पीछे चलने के लिए। समाज और सबका तिरस्कार सह लिया उन्होंने। लिखा ये सब विश्वास ही की दशा में मरे, मतलब विश्वास ही की दशा में मरना है हमें भी, हमारे लिए भी यही है, अविश्वास की दशा में नहीं मरना है हमें। लिखा है और उन्होंने प्रतिज्ञा की हुई वस्तुएं नहीं पाई, उन्होंने नहीं देखी पर उनकी पीढ़ियों ने देखी। लिखा है पर उन्हें दूर से देखकर आनंदित हुए। उनको पता था, दूर से देखकर आनंदित हुए। और प्रभु ने हमें दिखाया प्यारो इस वचन से कि वो, वो जगह जहां से मैं, जहां पर मैंने आपके लिए जगह तैयार की है, वहां से मैं आपको लेने आने वाला हूं। लिखा है पर उन्हें दूर से देखकर आनंदित हुए और मान लिया, मान लिया कि हम पृथ्वी पर परदेशी और बाहरी है। हालेलुया। बोलिए, मैं पृथ्वी पर परदेशी और बाहरी हूं। बाजू वाले को बोलिए, मैं पृथ्वी पर परदेशी और बाहरी हूं। दुखी मत होना जब मैं चला जाऊं, क्योंकि हम सब वहीं जाने वाले और वहीं वापस मिलने वाले हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। लिखा है कि जो ऐसी बातें कहते हैं, बोलिए, जो ऐसी बातें कहते हैं वे प्रकट करते हैं। क्या प्रकट करते हैं? कि स्वदेश की खोज में है। हालेलुया। हम किसकी खोज में है? स्वदेश की खोज में है। वे जो ऐसी बातें कहते हैं, हमारी बातों का विषय क्या है प्यारो? हम कैसी बातें करते हैं? उसने ये कर दिया, वो साहब ने ऐसा बोला और ये गलत बोलते हैं, वहां पर ऐसा हो रहा है, वो ऐसी है, फलाना ऐसा है, उसने मुझे ये बोल दिया, अब मैं उसके साथ बातें नहीं। अरे प्यारो, ये सब बातें, ये संसार की बातें हैं, ये पृथ्वी की बात है, ये यही रह जाएगी, इसको छोड़िए। अपने आप को यहां से, अपने आप को देखिए, ये संसार है ना, बहुत भयानक रूप धारण कर रहा है, पता है आपको? अंतिम दिनों के लिए बाइबल में ये बात बताई गई है कि ये संसार दिन ब दिन बहुत भयंकर रूप धारण करने वाला है। अपवित्र लोग, बुराई करने वाले लोग और भी बुराई करते जाएंगे। पर एक बड़ी आशा उसमें है, प्रकाशित वाक्य बाईस और ग्यारह में ऐसा लिखा है कि जो पवित्र है वो और पवित्र होता जाए।
मतलब जो विश्वासी है उसको और भी प्रयास करने हैं, और भी एफर्ट लगाने हैं, और ये सब बाट जोने की बात है प्यारो, ये सब बाट जोने की बात है प्यारो। देखिए कुछ और बातें हैं मैं आपको बताना चाहता हूं। अब आप यहां सामने स्क्रीन पर देख सकते हो, बाइबल में से अपना ध्यान हटाकर। बाट वो जोते, कौन बाट जोता है पता है? बाट कौन जोता है? बाट कौन जोता है? जो तैयार होता है। यस, आपको कहीं जाना हो और रेलवे प्लेटफॉर्म पर से आपको ट्रेन पकड़नी हो तो क्या करेंगे आप? रेलवे, चलो सब रेडी कर लोगे आपने, सब बैग बोरिया बिस्तर सब पैक कर लोगे और रेलवे स्टेशन पर चले जाओगे। अब क्या करोगे वहां जाकर? थोड़ा जल्दी जा, वेट करोगे। यस, आप बाट जोगे किस बात की कि कब ट्रेन आए और हम उसमें सवार हो जाए और हमारे, हमारी मंजिल तक हम पहुंच जाए। मतलब बाट वे जोते जो तैयार होते। क्या आप तैयार हो प्यारो? मैंने अभी बोला कि ये वो बात नहीं है कि बस विश्वासियों से संगत करते रहो, सेवकों से संगत करते रहो और दैट्स ऑल फिनिश। हमारे ऊपर इनका हाथ है, उनका हाथ है, उनका हाथ है, हम, हम उस मिनिस्ट्री में प्रार्थना करवाते, उस मिनिस्ट्री में प्रार्थना करवाते, दैट्स ऑल। क्या ये पूरा हो गया हमारे लिए? नो, हमें तैयार रहना है, बाट, बाट जोना है। और बाट वो जोते जो तैयार रहते हैं, जिन्होंने अपने आप को तैयार किया होता है। क्या आपने तैयार किया है उस स्वदेश की खोज में जाने के लिए? क्या आपके मुंह से ऐसी बातें निकलती हैं? अभी हमने बोला कि वे प्रकट करते कि स्वदेश की खोज में जो ऐसी बातें कहते हैं, कैसी बातें? जो कहते कि हम पृथ्वी पर परदेशी और बाहरी है। हालेलुया। जो तैयारी कर चुके होते हैं, जो ऑलरेडी सब कुछ पैक कर चुके होते हैं, जो छोड़कर जाना, जाने की तैयारी करते हैं, जिनको, जिनको छोड़ने में खुशी है वे लोग तैयार है। जिनको छोड़ने में खुशी है, जिनके लिए स्वदेश स्वर्ग है, वो बाट देख, देखते हैं। जिन्होंने कीमत चुकाई होती है। देखिए, आपको कहीं जाना होता, पैक करने के लिए बैग खरीदोगे, कुछ ना कुछ करोगे, और सबसे लास्ट में आपको टिकट खरीदनी होगी, मतलब कीमत चुकानी होगी। बाट जोहने वाले लोग वो होते हैं जो कीमत चुकाते हैं, कीमत चुकाते, चुका चुके हैं और आगे भी चुकाते रहेंगे। क्या आप वो लोग हो जो बाट जोने वालों में से हो? सच में House of Prayer की कलीसिया बाट जोने वाली कलीसिया है? मैं आपको प्रश्न कर, कर रहा हूं, सुन रहे हो आप लोग? प्रभु आपसे प्रश्न कर रहा है। बाट जोने वाले लोग वो है जिन्होंने अननेसेसरी, अनावश्यक चीजों को छोड़ दिया है, अनावश्यक चीजों को छोड़ दिया है। अरे भाई, मुझे तो जहां जाना है, मुझे लगेज जितना लाइट हो उतना सही है, भारी लगेज लेकर मैं कहां जाऊंगा, दिक्कत मुझे ही पड़ने वाली है। इसलिए जो आवश्यक है वो ही लेना है और जो अनावश्यक है उसको छोड़ना है। पौलुस क्या बोलता है पता है? जो लाभ की बातें थी उसको कूड़ा समझा।
<laughs> अपने स्वमान को कूड़ा समझना सीखे कभी आप प्यारो? अपने लाभ को कूड़ा समझना सीखे कभी? सीखिए प्यारो इन दिनों में, अपने आप को मारिए। यीशु कहता है कि यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे, अपने आप का पहले इनकार करे। Train yourself to deny yourself. अपने आप को अपने आप का इनकार करने के लिए तैयार कीजिए, तभी आप दूसरों का हित देख पाओगे और आप प्रभु के राज्य की खोज कर पाओगे, अदरवाइज नहीं कर पाओगे। आप अपनी अपनी इच्छा को पूरी करोगे, अपनी सेवा करोगे, खुद की सेवा करते रह जाओगे आप, प्रभु की नहीं होगी। छोड़िए, बाट जोने वाले लोग फोकस होते हैं, दो दो चित्ते नहीं होते, मतलब दो मन के नहीं होते। नहीं मुझे मंजिल जाना है, जाना है, मुझे पैक करना है, मुझे निकलना है, I have to be ready. बाट जोने वाले लोग किसी भी हालत में कहीं भी अपने आप को एंगेज नहीं कर देते हैं, कहीं भी अपने आप को बांध कर नहीं रख देते हैं, वे ओपन रहते हैं। कभी भी मुझे जाना पड़ेगा, कभी भी मेरे, मेरा कॉल आ जाएगा। अपने आप को छुड़ाइए प्यारो, क्या बांध कर रखा है? ये संसार आपको खींच रहा है क्या? खींच रहा है? छुड़ाइए, छुड़ाइए उन अभिलाषाओं से अपने आप को। वे वो लोग हैं जो हर एक प्रूफ को रेडी रखते हैं, पता है, हर एक प्रूफ को रेडी रखते हैं। बाट जोने वाले जब वो मंजिल के लिए निकल पड़ते पैक करके, उनके पास सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी है। क्या आपका डॉक्यूमेंट्स मतलब उद्धार का सर्टिफिकेट है आपके पास? <laughs> इसका मतलब है उद्धार का यकीन। क्या आपको पत, आपको यकीन है कि आपके पाप माफ हुए हैं? क्या आपने यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता ग्रहण किया है क्या? क्या आपने अपने पापों का पश्चाताप किया है, मन फिराया है क्या? अपने पुराने पापों को क्या आपने छोड़ दिया है? तो आपके लिए उद्धार का सर्टिफिकेट है। आपने क्या यीशु मसीह के बलिदान पर विश्वास किया है क्या? तो आपके लिए उद्धार का सर्टिफिकेट है। उन लोगों के लिए यह प्रिविलेज और सौभाग्य है प्यारो, जो ये बाट जोएंगे और उनको प्रभु उठा लेगा प्यारो। बाट जोने वाले वो है जो दास नहीं है, मतलब नहीं, जो जिसके अधीन हो जाता है, पाप के दास नहीं है, मतलब संसारिक अभिलाषा के दास नहीं है, वो बंधे नहीं रहते हैं। बाट जोने वाले वो लोग हैं जो जल स्नान से मतलब वचन से अपने आप को शुद्ध रखते हैं, जो अपने वस्त्र को साफ और बेदाग रखते हैं, अपने वस्त्रों को कलंकित होने से, उद्धार के वस्त्र को कलंकित होने से बचाते हैं, गलत विचारों से अपने आप को बचाते हैं। क्या हम कह सकते हैं कि हम तैयार हैं? प्रभु तो एक स्टेप आगे है, तैयार रहना और फिर बाट जोने की बात है। बाट जोने से पहले आता है तैयार रहना। और प्रभु ने कलीसिया को क्या बोला है? बाट जोना है। हालेलुया।
और बाट जोने वाले की सबसे बड़ी खासियत क्या होती है पता है? They are pure in heart. वो अपने दिल में कोई भी बर्डन या तो पाप या तो कोई भी किस्म के कपट नहीं रखते, वो निर्दोष होते हैं। लिखा है कि जो मन के शुद्ध है, हृदय के शुद्ध है, वे परमेश्वर को देखेंगे। हालेलुया। जो मन के शुद्ध है वे देखेंगे। क्या है हार्ट में? आपके दिल का पोस्टमार्टम किया जाए, क्या निकलेगा उस हार्ट में से, क्या बाहर आएगा? जरा अपने आप को पूछिए, क्या, क्या देखकर आप चलते रहे? एक और आयत हम पढ़ना चाहेंगे, दूसरा पतरस आप निकाले, दूसरा पतरस तीन और सत्रह, तीन और सत्रह, दूसरा पतरस तीन और सत्रह लिखा है, अपनी स्थिरता को खो न दो। आगे लिखा है, इसलिए हे प्रियो, तुम लोग पहले ही से इन बातों को जानकर चौकस रहो। ये जो पैसेज है जिसको कलीसिया का अगवा होने के लिए परमेश्वर ने चुना था, कलीसिया का जो प्रथम की कलीसिया का जो सबसे पहला अगवा था वो था पतरस। प्रभु ने कहा था तू आज से शमौन नहीं पर केफा कहलाएगा, है ना, और तुझ पर मैं अपनी कलीसिया बांधूँगा। और पतरस को यह जिम्मेदारी कलीसिया को संभालने की सौंपी थी। प्रभु ने कहा मेरी भेड़ों को संभाल, मेरी भेड़ों को संभाल। और वो पतरस ये पत्री में कहता है कि उसके आने के दिन के लिए अपने आप को तैयार करो। च-, उसमें चौदहवीं आयत से लिखा है कि यत्न करो कि तुम शांति से उसके सामने निष्कलंक और निर्दोष ठहरो। तुम शांति से उसके सामने निष्कलंक और निर्दोष ठहरो। निष्कलंक और निर्दोष ठहरने का प्रयास कीजिए प्यारो। अपने आप को जस्टिफाई करने का प्रयास ना करे। हस्बैंड अपने वाइफ को और वाइफ अपने हस्बैंड को जस्टिफाई करने का प्रयास ना करे, और बच्चे अपने माँ-बाप को जो भी है वो साफ-साफ कबूल करना सीखो प्यारो। सत्य बोलना सीखो, कहने का मतलब है सच्चाई से जीना सीखो। कुछ भी ना छुपाओ अपने हस्बैंड से या वाइफ से या माँ-बाप से। ट्रांसपेरेंट लाइफ जियो तो ही आप और मैं कह सकेंगे कि हम निर्दोष हैं और निर्दोष लोग खड़े रह सकेंगे प्रभु के सामने।
हम तो आ सिय्योन देश हमारा देश और जाएँगे वहाँ पर, प्रभु लेने आएगा, हमारी आशा है। बस गाना तो अच्छा लगता है हमें, पर क्या उसके लिए हम तैयार है? हमारा हृदय तैयार है क्या? क्या कपड़े पहनकर तैयार रहना है हमें? प्रभु हमारे हृदय को तैयार करने की बात कर रहा है प्यारो। उसके सामने निष्कलंक और निर्दोष ठहरो। लिखा है सत्रहवीं आयत में, इसलिए हे प्रियो, तुम लोग पहले ही से इन बातों को जानकर चौकस रहो, ताकि अधर्मियों के भ्रम में फंसकर अपनी स्थिरता को कहीं हाथ से खो न दो। अपनी स्थिरता को हाथ से खो न दो प्यारो। स्थिर बनाए रखने का की लड़ाई है ये अंतिम दिनों में, अपने आप को विश्वास में स्थिर बनाए रखने की बात है प्यारो। लिखा है कि पर हमारे प्रभु और उद्धारकर्ता यीशु मसीह के अनुग्रह और पहचान में बढ़ते जाओ, अति पवित्र विश्वास में उन्नति करते जाओ। वही बात है यहाँ कि कैसे मसीह के अनुग्रह और उसकी पहचान में बढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ। बोलिए, मुझे अपनी स्थिरता को गंवाना नहीं है, पर प्रभु यीशु मसीह के अनुग्रह और पहचान में बढ़ते जाना है, बढ़ते जाना है, उसके आने तक बढ़ते जाना है। हालेलुया। देखिए, दो किस्म के लोग हैं इस समय में। जब प्रभु आएँगे, आ, बहुत सारे वाद विवाद इसको लेकर भी होते हैं कि भी प्रभु पहले आएँगे, बाद में आएँगे या बीच में आएँगे विपत्ति काल में। छोड़िए इन बातों को, पर प्रभु आने वाले हैं और प्रभु रैप्चर करने वाले हैं। पर ये कब करेंगे, ये इस बात के विवाद में हमें अपने आप को नहीं उलझाए रखना है। हमें उल-, हमें उलझाए रखना है प्रभु की बातों में, तैयार रहने में अपने आप को उलझाए रखना है, है ना। सो तैयार रहने का प्रयास करें, कब आएगा और क्या आएगा, और फिर क्या होगा पता है, वाद विवाद में उलझ जाएँगे हम। उसको छोड़िए इन बातों को। मूल बात, अगर तैयार रहेंगे तो पहले आएगा या बीच में आएगा या सात साल के अंत में आएगा, जब भी आएँगे प्रभु उठाएँगे। महत्वपूर्ण शर्त यही है कि अपने आप को निष्कलंक निर्दोष प्रभु की आत्मा की सहायता से हमें बनाए रखें अपने आप को। और दो किस्म के लोग हैं जब प्रभु आएँगे, बाट जोने वाले और दूसरे होंगे क्रूस के बैरी। दो किस्म के लोग इस समय में मिलेंगे। मसीही कलीसिया की बात कर रहा हूँ मैं, बाट जोने वाले और क्रूस के बैरी। देखिए फिलिपियों की पत्री तीसरा अध्याय और 18-19 में पढ़ता हूँ आपके लिए। फिलिपियों की पत्री तीन अठारह उन्नीस, क्या लिखा है प्रभु का वचन, क्या कहता है?
क्योंकि बहुत से ऐसी चाल चलते हैं जिनकी चर्चा मैंने तुमसे बार बार की है। पौलुस कहता है फिलिपियों की कलीसिया को कि जिनकी चर्चा मैंने बार बार तुमसे की है और अब भी रो रो कर कहता हूं। अब भी रो, देखिए प्यारो, पौलुस को रोना आ गया। ओ, कितनी चिंता थी उसको, रोना आ गया इन लोगों के लिए कि भाई ऐसे कैसे लोग हैं कि जो अपनी मन मर्जी से चलते हो। लिखा है कि वे, मैं रो रो कर कहता हूं कि वे अपनी चाल चलन से, लिखा है अपनी चाल चलन से मसीह के क्रूस के बैरी हैं। आपको और मुझको जांचना है कि मैं कहीं मसीह के क्रूस का बैरी तो नहीं बन गया हूं ना। क्या लिखा है आगे, किस प्रकार हम क्रूस के बैरी बन सकते हैं? उन्नीस में लिखा है उनका अंत विनाश है, उनका ईश्वर पेट है। बस पेट भरा तो ईश्वर की महिमा हो और पेट न भरा तो ईश्वर की महिमा ना हो। मतलब प्रार्थना का जवाब मिला तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया, और नहीं मिला तो क्या प्रभु ऐसा कैसा? नहीं, हम दूसरों पर दोष लगाएँगे या तो प्रभु पर दोष लगाएँगे। लिखा है वे अपनी लज्जा की बातों पर घमंड कर, अरे घमंड करना है तो प्रभु कहता है मुझ पर, तू मुझे जानता है, इस बात पर घमंड कर, उस बात पर नहीं कि ये मेरे बैंक में इतना बैलेंस है, मैं ये हूं, मैं वो हूं, मैं ऐसा था, मैं वैसा था, मेरे पास ये शिक्षा है, मेरे पास वो टीचिंग है, मैं वो हूं। अरे प्यारो, अपने आप पर घमंड करने का कुछ भी नहीं है हमारे पास। और पौलुस इसीलिए बोलता है कि मैं उनको कूड़ा समझता हूं। क्यों कूड़ा? अरे प्यारो, मसीह की पुनरुत्थान की सामर्थ को समझना है, अगर उस रैप्चर के समय में अपने आप को जोड़ना है तो उन बातों से अपने आप को तोड़ना पड़ेगा जो हमें बहुत खींचती है, जो हमें लाभ लगती है, और थोड़े बहुत अंश पर हमें ऐसा भी लगता है कि हाँ हाँ प्रभु परमिट करते हैं इन बातों को, नहीं? पर प्यारो, हमें समझना है कि किन बातों पर मुझे घमंड करना चाहिए। क्रूस के अलावा और कुछ नहीं है जिस पर मैं घमंड करूं। पौलुस ये कहता है क्रूस ही है जो मुझे योग्य ठहराता है, उसका लहू ही है जो मुझे योग्य ठहराता है। आपका और मेरा ज्ञान नहीं, आपको और मेरा, मेरी सावधानी हमें योग्य नहीं ठहराती है। आपका और मेरा वचन का बहुत गहराई से ज्ञान आपको और मुझको योग्य नहीं ठहराती है प्यारो। आपको और मुझको अगर कोई योग्य ठहराता है तो यीशु मसीह का बलिदान, उसका क्रूस प्यारो, हालेलुया। इसलिए लज्जा की बात है, उसके सिवाय की बात है, उस पर कभी घमंड ना करे। हम ये कर रहे, हम वो कर रहे, उसको दिखा दे, उसको दिखा दे, किसको दिखाएँगे प्यारो? लिखा है कि वे पृथ्वी की वस्तुओं पर मन लगाए रहते हैं, पृथ्वी की वस्तु, और ऐसे लोग क्रूस के बैरी हैं। क्या हम कहीं ऐसे तो नहीं है ना क्रूस के बैरी?
पर जो लोग बाट जोने वाले हैं वो कैसे हैं? संयमी है। अभी हमने पढ़ा यहूदा की पत्री में, तीतस की पत्री में, संयमी है, भक्ति भावपूर्ण जीवन जीते हैं और संतुष्ट जीवन जीते हैं, और वो पदार्थ को पकड़े रहने वाले लोग हैं। मतलब जिस मकसद को लेकर प्रभु ने आपको और मुझको चुना है उसको पकड़े रहने वाले लोग, उसको, उसको थाम कर रहने वाले लोग हैं। वो पुरानी और कुछ पिछली बातों को छोड़ने वाले और निशाने की ओर आगे बढ़ने वाले लोग हैं। ये जो बाट जोने वाले लोग हैं वो ऐसे हैं, पुरानी बातों को छोड़कर, अपनी गलतियों को पकड़ पकड़ कर, निकाल निकाल कर, सुधार सुधार कर निशाने की ओर आगे बढ़ने वाले लोग हैं। वे वो है जो अपने ऊपर से मन हटाकर प्रभु और लोगों की उन्नति पर मन लगाने वाले लोग। और महत्वपूर्ण बात, अभिषेक में बनाए रखने वाले लोग हैं। ये जो बाट जोने वाले लोग हैं वो अभिषेक में बनाए रखने, बनाए अपने आप को बनाए रखने वाले लोग हैं। पांच मिनट में हम पूरा कर रहे हैं, आखिरी रेफरेंस हम खोलकर इसको पढ़ना चाहेंगे। आपको पता होगा, अ, पांच और पांच, ये दो, पांच बुद्धिवंती और पांच मूर्ख कुंवारी का, मतलब टेन वर्जिन्स का, अ, बाइबल में उदाहरण दिया गया। नि-, नि-, निकालिए मत्ती 25 और 1 से 13 हम पढ़ेंगे। मत्ती 25, यहां पर देखिए, बहुत जल्दी हम पढ़ जाना चाहते हैं इसको, बहुत ध्यान से सुनिएगा। ये जो बाट जोने वाले लोगों में जो आखिरी पॉइंट मैंने बोला कि वो अपने अभिषेक को बनाए रखने वाले लोग हैं, अपने अभिषेक के लिए कोई भी गलत फैसला नहीं करने वाले लोग हैं ये। और अपने अभिषेक के लिए वो अपने आप को काटने वाले, मतलब शारीरिकता से अपने आप को काटने वाले लोग हैं। पौलुस कहता है कि मैं अपने शरीर का क्या करता हूं, मार कूट कर वश में लाता हूं। सेल्फ कंट्रोल्ड लाइफ जीते हैं। घमंड करने की हजार वजह पर सिर्फ क्रूस में घमंड करना यही एक वजह बाकी है जिस पर हमें अपने आप को तालीम देना है प्यारो। देखिए, 10 कुंवारियों का दृष्टांत मत्ती रचित सुसमाचार 25वें अध्याय में लिखा है, स्वर्ग का राज्य उन 10 कुंवारियों के समान होगा जो अपनी मशाले लेकर दूल्हे से भेंट करने को निकली। दूल्हे से मिलने कोई 10 कुंवारिकाएं निकली है और उनमें 5 मूर्ख थी और 5 समझदार थी। क्या है? 5 मूर्ख थी, 5 समझदार थी। मूर्खों ने मशाले तो ली अब, परंतु अपने साथ तेल नहीं लिया। देखिए, मशाले ली पर तेल नहीं लिया। वो कितना सुकून होता होगा उनको कि हम भी इस ग्रुप में शामिल हैं। ये उनको अच्छा लगता हो कि हम, हम इस ग्रुप में शामिल हैं, पर ये ग्रुप में बहुत बड़ा बंटवारा होने वाला है जब दूल्हा आएगा ना तब।
बहुत बड़ा सेपरेशन होने वाला है। इनको अच्छा लगता है अभी तक तो कि हम इस ग्रुप में शामिल है, पर जब दूल्हा आता है ना, जो समझदार थी वो ही उसके साथ गई, जो मूर्ख थी वो निकल गई। कैसे? देखो यहाँ लिखा है, समझदारों ने अपनी मशालों के साथ अपनी कुप्पियों में तेल भी भर लिया। तेल क्या बताता है पता है? तेल अभिषेक की बात करता है, पवित्र आत्मा की अगुवाई की बात करता है, पवित्र आत्मा की भरपूरी की बात करता है। पिछले संडे प्रभु के दास पास्टर कृष्ण बहुत सुंदर तरीके से आपको ये समझाया था, बहुत ही आसान लैंग्वेज में बता दिया था कि आत्मा की अगुवाई में चलना क्या है, है ना, शारीरिकता क्या है, दैहिकता क्या है। देखिए समझदार वो लोग हैं जो शारीरिक नहीं है पर आत्मिक है। नहीं, रोमियो की पत्री आठवां अध्याय समझदारी से बहुत ही ध्यान देकर पढ़ना, आपको समझ में आएगा। वहां पर लिखा है कि समझदारों ने अपनी मशालों के साथ अपनी कुपियों में तेल भी भर लिया, और जब दूल्हे के आने में देर हुई तो वे सब ऊंघने लगी और सो गई, ऊंघने लगी और सो गई। अब क्या हुआ? छठी आयत, आधी रात को धूम मची, देखो दूल्हा आ रहा है, उससे भेंट करने के लिए चलो। लिखा है तब वे सब कुंवारियां उठकर अपनी मशाले ठीक करने लगी। क्या किया उन्होंने? अपनी मशाले ठीक करने लगी। उनको पता चला दूल्हा आ गया है। और देखो क्या हुआ, आठवीं, मूर्ख और मूर्खों ने समझदारों से कहा अपने तेल में से कुछ हमें भी दो, अपने तेल में से कुछ हमें भी दो। देखिए एक चीज है, पवित्र आत्मा का बपतिस्मा बांटा नहीं जा सकता है। This is a personal thing. ये आपको खुद को इसके लिए मेहनत करनी है। आत्मा का दान पवित्र आत्मा देता है, पर उसकी बहुत भरपूरी तक जाना, बहुतायता में बढ़ना, ये परमेश्वर ने हमारे ऊपर सौंपा है कि हम कौन सा भाग चुनाव करेंगे ताकि हम आत्मा की भरपूरी में बढ़ते जाए। ये चुनाव हमें करना है। हम कैसी सोच विचार करें कि हम आत्मा की भरपूरी में बहुतायता में आगे बढ़े, ये हमारे ऊपर है। ये चुनाव प्रभु ने हम पर छोड़ा है। उन्होंने पवित्र आत्मा तो हमें दे दिया है। ये हम बांट नहीं सकते हैं प्यारो। मेरा अभिषेक में चलो मैं आधा इनको देता हूं, आधा इनको देता हूं, हम बांट नहीं सकते प्यारो। ये आत्मा की अगुवाई में इंपार्ट किया जा सकता है हाथ रखने से, पर इसको बांटा नहीं जा सकते। और उस अंतिम समय में ये, ये बिल्कुल असंभव बात है। और लिखा है क्या हुआ यहाँ पर, और मूर्खों ने समझदार से कहा अपने तेल में से कुछ हमें भी दो, क्योंकि हमारी मशाले बुझी जा रही है। आर यू देयर? आप सुन रहे हो मेरी बात को? आप सुन रहे हो कलीसिया मेरी बात को? हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। नौवीं आयत, उनकी मशाले बुझ रही थी। देखिए उन्होंने जो करना था, जो कीमत चुकानी थी, नहीं चुका, इसलिए उनकी मशाले बुझ रही है आज। उन, उन्होंने आवश्यकता के आधार पर तेल को नहीं लिया।
जबकि बाइबल में हमें कहा गया है कि आत्मा से भरपूर होते जाओ, होते जाओ, और आत्मा से भरपूर होने के लिए हमें आत्मिक फैसले करने पड़ेंगे। हमारी लैंग्वेज बदलनी पड़ेगी, हमारी बोली बदलनी पड़ेगी, हमारा नजरिया बदलना पड़ेगा लोगों को देखने का, लोगों को नापने का, लोगों को तोलने का। हम क्या समझते हैं अपने आप को प्यारो? क्या मसीह में आ गए, House of Prayer कलीसिया में आते जाते अगुवों के साथ उठते बैठते, तो क्या हम दाहिने हाथ पे बैठ गए क्या प्रभु यीशु मसीह के? प्यारो, बहुत समझदारी से जीवन को चलाइए, ऐसी हर सोच से अपने आप को अलग कीजिए ताकि आप निर्दोष ठहर सको। मुझे पता नहीं ये मैं क्यों बोल रहा हूं, पर पवित्र आत्मा मेरे सामने इस बातों को रख रहे हैं। लिखा है, अपने तेल में से कुछ हमें भी दो क्योंकि हमारी मशालें बुझी जा रही है। लिखा है, समझदारों ने उत्तर दिया, कदाचित यह हमारे और तुम्हारे लिए पूरा ना हो। ऐसा ना हो कि हमारे लिए भी कम पड़ जाए और तुम्हारे लिए भी कम पड़ जाए। भला तो यह है कि तुम बेचने वालों के पास जाकर अपने लिए मोल ले लो। बेचने वालों के पास जाओ मतलब कीमत चुकाओ। अभिषेक के लिए, आत्मा के भरपूरी में चलने के लिए कीमत चुकानी पड़ेगी। सत्य पर चलना पड़ेगा, झूठ को निकालना पड़ेगा। कितना झूठ बोलते कभी देखा आपने दिन में कितना झूठ बोलते हैं हम? काउंट किया कभी? निकालिए झूठी लाइफ को प्यारो, झूठ को निकालिए, काटिए झूठ को, झूठ को काटिए। बेचने वालों के पास जाओ, कीमत चुकानी पड़ेगी सच बोलने के लिए आपको। पिलातुस ने यीशु मसीह को बोला सत्य क्या है? नहीं पूछा था। यीशु मसीह जानता है सत्य वही है, ये बोला कि मैं हूं। प्यारो, कीमत चुकानी पड़ी थी वहां पर यीशु मसीह को भी। लिखा है दसवीं आयत, जब वे मोल लेने को जा रही थी तो दूल्हा आ पहुंचा। ओ, कितने लेट, कितना लेट जाके। देखिए, एक, एक अवधि है, एक, एक पीरियड, एक समय है, उसमें हमें अपने आप को जगा देना है। हमें अपने आप को अति पवित्र विश्वास में, उन्नति में, उन्नति की दौड़ में दौड़ाना है हमें, और निर्दोष और निष्कलंक बनाए रखने के लिए अपने आप को संभाले रखना है, अपनी स्थिरता को गंवाना नहीं है। लिखा है कि देर हो गई प्यारो, दूल्हा आ गया और ज-, जो तैयार थी वे उसके साथ विवाह के घर में चली गई और द्वार बंद किया गया। प्यारो, जिनके पास तेल होगा ये बहुत आवश्यक है प्यारो। ये अंतिम समय में तेल का होना बहुत जरूरी है। अपने सिर पर तेल की घटी ना होने दे प्यारो। आत्मा को ढूंढे, पवित्र आत्मा की बातों को खोजे, अपने को जस्टिफाई ना करे, अपने को अच्छा ना दिखाए, यीशु को अच्छा दिखाने का प्रयास करे। प्यारो, एक एक शब्द नापा जाता है, एक एक शब्द रिकॉर्ड किया जाता है प्यारो। आपको, आप, आपकी इतनी गंभीरता है आपको मुझे पता नहीं है। एक एक शब्द कीमती है प्यारो हमारे लिए। जो हमारे मुँह से निकालते हैं ना, ये हमारा दिल की स्थिति को बयान करता है कि हम क्या दिल में लेकर घूम रहे और चल रहे प्यारो। प्यारो, बहुत गंभीर समय से हम गुजर रहे प्यारो। आ, आप सोचिए टेक्नोलॉजी ने कितना बड़ा स्वरूप ले लिया है। टेक्नोलॉजी लोगों को लाइफ दे रही है, लोगों को यीशु की क्या जरूरत पड़ेगी पता है? टेक्नोलॉजी लोगों को वो दे रही है जो उनको कहीं नहीं मिल रहा है। सो इस ये अंतिम समय में तो बहुत कुछ होने वाला है प्यार। रोबोटिक लाइफ में आने वाला समय आने वाला है, रोबोटिक लाइफ का प्यार, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। जो इंटेलिजेंस परमेश्वर देता है इंसान को वो नहीं, पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। और ऐसा समय आने वाला है प्यारो, आ, आने वाला क्या आ चुका है, बहुत कुछ, बहुत कुछ आगे बढ़ गए हैं। और हम है कि हमें कुछ पता ही नहीं है, हम तो अपने आप में डूबे हुए हैं प्यारो। प्यारो अपने आप को संभाले। फाइनल एक आयत पढ़कर मैं प्रार्थना में आपको अगुवाई देना चाहूँगा। पतरस, दूसरा पतरस और दूसरा अध्याय चार से मैं पढ़ता हूं। क्योंकि जब परमेश्वर ने उन स्वर्गदूतों को जिन्होंने पाप किया नहीं, पाप किया नहीं छोड़ा, पर नरक में भेजकर अंधेरे कुंडों में डाल दिया। स्वर्गदूत, जो स्वर्गदूतों ने पाप किया, पतित हुए, उन स्वर्गदूतों की बात है, उनको प्रभु ने अंधेरे कुंडों में डाल दिया नरक में भेजकर, और न्याय के दिन तक वो बंदी रहे। पांचवी आयत, और प्राचीन युग के संसार को भी न छोड़ा। कौन था प्राचीन युग का संसार? नूह के समय की बात है। लिखा है कि धर्म के प्रचारक नूह समेत आठ व्यक्तियों को बचाया गया, पर भक्तिहीन संसार पर क्या हुआ? जल प्रलय। भक्तिहीन, देखिए अभी हमने तीतस में पढ़ा था कि भक्ति भावपूर्ण जीवन किन पर जल प्रलय आया और आने वाला है? अब जल प्रलय नहीं आने वाला, पर प्रलय आने वाला है। किन पर आएगा? भक्तिहीन लोगों पर। अपने आप को बचाइए, भक्तिहीनता में से निकालिए बाहर प्यारो, खाली भक्ति में से बाहर लाइए और सच्ची भक्ति में शामिल कीजिए। तीसरा, और सदोम और अमोरा के नगरों को विनाश का ऐसा दंड दिया कि उन्हें भस्म करके राख में मिला दिया, ताकि वे आने वाले भक्तिहीन लोगों की शिक्षा के लिए दृष्टांत बने। भक्तिहीन लोगों की शिक्षा के लिए एक दृष्टांत बने। ये तीन बातें बहुत जबरदस्त रीति से यहाँ पर हमारे लिए दृष्टांत के रूप में लिखी गई है कि जो अपने आप को नहीं आपे से बाहर ले जाते हैं, नहीं, परमेश्वर की आत्मा की अगुवाई से बाहर ले जाते हैं, उनके लिए क्या हो सकता है प्यारो? इन तीनों का जो परिणाम हुआ वो, पर उनके लिए छुटकारा था जिन्होंने अपने आप को बचाए रखा, जिन्होंने अपने आप को निष्कलंक रखा। दूसरे भी स्वर्गदूत है जिन्होंने वो पाप में शामिल नहीं हुए, शैतान के साथ जुड़े नहीं। दूसरे भी जो लोग थे, विशेष करके नूह की बात करें तो नूह और उसका परिवार ही बचा। उन्होंने नूह की बात पर विश्वास किया क्योंकि नूह ने परमेश्वर की बात पर विश्वास किया था। और तीसरा लूत जो सदोम और अमोरा में था उसको बचाया गया, पर उसकी वाइफ वहां पर खार का खंभा बन गई। क्यों? क्योंकि उसका मन वहां पर जुड़ा हुआ था। उसने पीछा दे, पीछे देखा और खार का खंभा बन गई। प्यारो, ये अंतिम दिनों में से हम गुजर रहे हैं और प्रभु कहता है कि बाट जोहते रहो। बाट जोने वाले लोग वो है जो तैयार रहने के एक स्टेप आगे को समझते हैं। बाट जोने वाले वो लोग हैं प्यारो जो अपने आप को परमेश्वर के लिए अवेलेबल किए हैं। प्यारो, प्रार्थना में जाएँगे और महत्वपूर्ण बातों में हमारे जीवन को अपने आप को शामिल करें। प्यारो, कहे कि प्रभु मेरे दिल को तू साफ कर, मुझे तू बदल, मेरे जीवन को बदल, जहां पर मैं गलत ठहरा हूं प्रभु तू मेरी आंखों को खोल, अभक्ति में से मुझे छुड़ा ले प्रभु। उन बातों को जो मैं पकड़े हुए हूं, जो गलत है, जो आत्मिक नहीं है, जो शारीरिक है, जो, जो मैं अपने आप पर केंद्रित करती है, स्वकेंद्रित बातें, प्रभु मुझे उनसे छुड़ा ले। कहे प्यारो कि उस धर्मी लूत के समान प्रभु मुझे भी उन अभक्ति भाव से जीने वाले संसार के लिए प्रभु, प्रभु पश्चाताप के साथ तेरे चरणों में बैठने का अनुग्रह दे मुझे। वह धर्मी लूत, लूत के लिए धर्मी बोला गया है कि वो धर्मी लूत अपने आप को भी दुख देता था उन लोगों के पाप की वजह से, मन को दुखी करता था। कहने का भाव है कि वो, वो भी दुखी हो रहा था कि ये गलत हो रहा है। प्यारो, क्या आपको दुख हो रहा है कि जब आप और हम गलत करते हैं, ये संसार में जब गलत होता है, सिर्फ अफसोस करने की बात प्रभु नहीं कर रहे हैं, प्रार्थना में ले जाने की बात भी है। क्या हम उन लोगों के लिए, इस अनीति के लिए, इस भ्रष्टाचार के लिए क्या प्रार्थना करते हैं हम? क्या हम अपने दिल को साफ रखने का प्रयास करते हैं कभी? क्या हम झूठ से नाता तोड़ने का प्रयास किया क्या हमने कभी? क्या सत्य बोलने के लिए कीमत चुकाई क्या हमने कभी? क्या आप और मैं सच में तैयार हैं? क्या हम बाट जो रहे हैं कि हम सिंपली टाइम पास कर रहे हैं? बाट जोना प्लेटफॉर्म पर बैठकर टाइम पास करने वाली बात नहीं है प्यारो। बाट जोने का मतलब है जहां मंजिल है वहां जाने के लिए, वहां ले जाने के लिए यीशु आने वाला है और उसकी बाट देखना है हमें।
इसका मतलब है कि अभक्ति से अपने आप को अलग करना है। क्रूस के बैरी नहीं बनना है, पर बाट जोने वाला मुझे बनना है। कहे प्रभु से, प्रभु मुझे क्रूस का बैरी बनने से बचा ले प्रभु, मैं क्रूस का बैरी नहीं बनना चाहता हूं प्रभु, मैं स्वकेंद्रित जीवन नहीं जीना चाहता हूं प्रभु, मेरे जीवन को बदले प्रभु, और बदलने के लिए प्रभु मेरी सहायता करे, मेरे पापों को प्रभु ढूँढने के लिए मेरी सहायता करे। मैं अपने आप को जस्टिफाई ना करूं प्रभु, मैं अपने आप को ही न्यायी ना ठहराने वाला बन जाऊँ। न्यायी ठहराने वाला तो तू है प्रभु। हो परमेश्वर, मुझे नम्र बनाने, बनाइए प्रभु, मुझे मेरी गलतियों को स्वीकार करने का अनुग्रह दे, मुझे दूसरों की गलतियाँ ढूँढने से बचाइए प्रभु। मैं ऐसे पाप में नहीं पड़ना चाहता हूँ, मैं दूसरों को नापने का पाप नहीं करना चाहता हूँ। प्रभु कहता है कि तुम जिस नाप से तुम नापते उसी नाप से तुम्हें नापा जाएगा। मैं नापना नहीं चाहता हूँ प्रभु, ताकि मुझे भी नापा न जाए। नापना तोलना छोड़ दे, कौन क्या है कैसा है उसको छोड़ो प्यारो, आप अपने आप को संभालो। पौलुस कहता है कि अपने आप को उस दिन तक, प्रभु के आने तक निष्कलंक और निर्दोष रख और उस प्रकार बाट जोता रहे। अननेसेसरी और अनावश्यक बातें से अपने आप को अलग कीजिए प्यारो, जो आपका समय बर्बाद करती है। ऐसी, ऐसी मोबाइल की गेम्स, ऐसे फेसबुक, ऐसे व्हाट्सएप, ऐसी चीजें जो आपका समय चोरी कर लेती है, अपने आप को छुड़ाइए प्यारो। मैं कहता नहीं हूँ कि ये सब गलत है प्यारो, पर इसमें हद से ज्यादा समय ना बिताए प्यारो, क्योंकि हम बाट जोने वाले लोग हैं। हमारा स्वदेश स्वर्ग है, हमारा स्वदेश पृथ्वी नहीं है। उतनी ही जानकारी रखे जितनी आवश्यक है। पूरे गाँव भर की, पूरे संसार की जानकारी ना रखिए, आप उतनी जानकारी रखिए कि जो यीशु चाहता है। प्रभु से कहे, प्रभु, प्रभु मेरे फोकस को बदल प्रभु, मेरे फोकस को बदल प्रभु। मैं अपने आप को अच्छा समझता हूँ प्रभु और दूसरों को कभी बुरा समझता हूँ, जबकि प्रभु तू किसी को स्थिर रखना ना रखना तेरे हाथ में है प्रभु। मैं दूसरों का न्याय करके, दूसरों को नाप तोल कर कहीं अपनी स्थिरता को गंवा ना बैठूं प्रभु। दूसरों को अच्छा बुरा ना समझूं, पर प्रभु मैं तेरे सामने खड़ा होने के लिए लायक ठहरूं प्रभु। ये प्रयास करने के लिए मेरी सहायता कर प्रभु। प्रभु उस बातों को जो लाभ की है उनको कूड़ा समझने के लिए प्रभु मेरे माइंड का ट्रांसफॉर्मेशन कर प्रभु। मुझे सोबरली लाइफ जीने के लिए, राइचियसली लाइफ जीने के लिए, गॉडली लाइफ जीने के लिए अनुग्रह दे प्रभु।
परमेश्वर मेरी सहायता कर कि प्रभु मैं अपने आप को तेरे वचनों से शुद्ध करने वाला बनूं परमेश्वर। प्रभु मैं अपने उद्धार के वस्त्रों को साफ रखूं, बेदाग रखूं परमेश्वर, कोई भी दाग धब्बा या झुर्री ना पड़ने दूं परमेश्वर। ओ परमेश्वर मेरी प्रार्थना है परमेश्वर, प्रभु हर एक जन जिन्होंने अपने आप को तेरे आगमन के लिए तैयार करने के लिए अपने आप को समर्पित किया है प्रभु, उन हर एक को तू अनुग्रह दे। ओ प्रभु तेरा अभिषेक दे, अंतिम समय का अभिषेक दे परमेश्वर। हम देख रहे हैं कि शैतान अपने कार्य को पूरे जोर और शोर से फैला रहा है परमेश्वर, पर कलीसिया और प्रभु के लोग निर्बल बने पड़े हैं परमेश्वर। हम मांगते परमेश्वर तेरे उस अंतिम समय के अभिषेक को तो उंडेल दे, जिसके लिए लिखा गया है कि तेरे बेटे और बेटियाँ भविष्यवाणी करेंगे। ओ हालेलुया, तेरे जवान सौंदर्शन देखेंगे, तेरे बूढ़े स्वप्न देखेंगे। ओ परमेश्वर हम प्रार्थना करते परमेश्वर उस अंतिम समय के अभिषेक को उंडेल और उस अभिषेक में बने रहने के लिए प्रभु हमें अनुग्रह दे। ओ प्रभु और भी सामर्थ्यशाली तरीके से सेवकाई करने का अनुग्रह दे प्रभु। ओ प्रभु लोग टेक्नोलॉजी को भगवान बना बैठे, लोग साइंस को भगवान बना बैठे परमेश्वर, पर जबकि तेरा स्थान कोई नहीं ले सकता है प्रभु, तो इन सारी टेक्नोलॉजी से, इन सारे साइंस से ऊपर है परमेश्वर। और प्रभु ये, ये कौन डिस्प्ले कर सकता है प्रभु? तेरी कलीसिया ही डिस्प्ले कर सकती है। ये संसार को तेरी कलीसिया ही बता सकती है कि यहोवा is the God, Yahweh is the God, यीशु ही एकमात्र परमेश्वर है, यीशु ही सत्य है, यीशु ही जीवन है। ये तेरी कलीसिया ही प्रकट कर सकती है प्रभु। हम प्रार्थना करते परमेश्वर तेरी कलीसिया के लोगों को तू सामर्थ्य से भर और तेरा अंतिम समय के अभिषेक से भरपूर कर तेरे दासों को, तेरे दासियों को परमेश्वर। ओ प्रभु हमारी बहू बेटियों को, ओ प्रभु हमारी बेटियों को प्रभु, प्रभु तू अंतिम समय के अभिषेक से भरपूर कर, प्रार्थना करने वाली, आँसू बहाने वाली बना परमेश्वर। ओ लोगों के लिए दुखी हृदय से, से मांगने वाली बना परमेश्वर। ओ प्रभु हम मांगते परमेश्वर, प्रभु हम बाट जोने वाले बना प्रभु, तू हमें, हम कंप्लीटली तैयार रहे परमेश्वर। ओ प्रभु आप अनुग्रह करें परमेश्वर, आपने जो बातों को करने के लिए चुना है ओ प्रभु उस, उस बातों को करने के लिए हमें अनुग्रह दे, सामर्थ दे प्रभु। तेरा लहू, तेरा आत्मा, तेरा नाम हमारी ताकत है। स्वर्ग हमें बैकअप दे रहा है, कलीसिया को बैकअप देने के लिए स्वर्ग पूरा खड़ा है प्यारो। हम किसके लिए राह देख रहे हैं? प्रभु है जो आपको और मुझको बचाने के लिए समर्थ है प्यारो। आपको और हमारे परिवार को बचाने के लिए प्रभु समर्थ है प्यारो। जब वो नु-, अकेले नूह के परिवार को पूरे संसार में से बचा सकता है, वो क्यों आपको बचा नहीं सक-, सकेगा प्यारो? आप उसका दामन पकड़े रहे, आप पकड़े रहे उसको हाथ को प्रभु प्यारो, उसको पकड़े रहे, थामे रहे, वो ही आपको मंजिल तक ले जाएगा।
वो आ रहा है प्यारो बहुत जल्द। अपने आप को तैयार पोजीशन में रखे प्यारो। हर एक बोझ को, हर एक ऐसे पाप को, विचारों के पाप को, हृदय में बसने हुए पाप को, हर एक हर एक जो जो आपके साथ जुड़ा हुआ पाप है, जिसको आप छोड़ नहीं पा रहे हो, झटक दीजिए यीशु के नाम में, यीशु के नाम में झटक दीजिए। कहे मैं यीशु की सेना का सदस्य हूँ, यीशु ने मुझे जिंदा किया है, यीशु ने मुझे नया जन्म दिया है, इसलिए नहीं कि बस मैं ऐसे ही मेरा जीवन पूरा कर दूँ। अंतिम समय के लिए अंतिम समय का अभिषेक है प्यारो, और वो अभिषेक आने के लिए तत्पर है आपके ऊपर। पर आप कितना तैयार हो उसको ग्रहण करने के लिए, ये आपका सवाल है, ये आपके लिए है। प्रभु आपको उस अभिषेक से भरकर उस अगुवाई में ले जाना चाहता है। ये वो दिन है प्यारो जो एलिया के दिन है, ये इजेकियल के दिन है प्यारो, ये दाऊद के दिन है प्यारो, जिसमें गोलियात को हराया गया, ओ जो सूखी हड्डियों को जिंदा चल जिंदा किया गया प्यारो। वो एलिया का समय था जिसमें आकाश से आग को गिराया गया और तब लोगों ने घुटनों के बल आकर कहा कि यहोवा यहोवा ही परमेश्वर है। ओ प्रभु, इस बदलते संसार में, इस बदलते युग में यीशु तू ही कलीसिया के द्वारा साबित कर सकता है। और हम उस अंतिम समय के अभिषेक के लिए प्रार्थना करते प्रभु, तेरी कलीसिया पर तो उंडेल दे परमेश्वर। ओ प्रभु, तो उंडेल दे अनावश्यक हर एक ऐसी ऐसी एक्टिविटी से तेरी कलीसिया के लोगों को तो बचा परमेश्वर। ओ प्रभु, अपने आप को सही जगह पर, राइट टाइम पर, राइट प्लेस पर अपने आप को रखने के लिए प्रभु तो अनुग्रह कर परमेश्वर, ताकि तेरे अभिषेक से वे भरपूर हो और तेरी महिमा के लिए वो अपने आप को तैयार रखे। ओ प्रभु, वे तेरी महिमा का एक, एक, एक डेमोन्स्ट्रेशन बन जाए, तेरी महिमा का एक डिस्प्ले बन जाए परमेश्वर, जिनको देखकर लोग कहे कि जिंदा परमेश्वर इनका खुदावंत प्रभु है। ओ प्रभु, हमारी दुआ है प्रभु, आप अनुग्रह करें परमेश्वर, आप अनुग्रह करें परमेश्वर। प्यारो, अपनी, अपनी इच्छाओं से और अपने, अपने ख्वाबों से और बाहर आइए, परमेश्वर आ रहा है। अपने ख्वाबों से बाहर आइए प्यारो। कहाँ जी रहे हम, कहाँ जी रहे प्रभु? प्रभु हमें बाट जोहने वालों के ग्रुप में देखना चाहता है, हमें उन ग्रुप में देखना चाहता है जो पाँच बुद्धिवंती कुमारिका थी। ओ प्यारो, कहीं वो सेपरेशन हो जाए उसके बाद में मत जागना, सेपरेशन होने के बाद में मत जागना। कलीसिया से जुड़ गए हो, उठा लिए जाओगे, ये मत समझ लेना प्यारो। अपने आप को बनाए रखिए, जागरूक रखिए, समझदार बनाइए। समझदार वो है कि जो उनकी बातों को सुनता है और उसके आधार पर चलता है, वो ही बुद्धिमान कहलाता है। प्रभु हमारी प्रार्थना है प्रभु, एक अद्भुत ट्रांसफॉर्मेशन लाइए परमेश्वर हमारी सोच में, हमारे विचारों में, और हमें तैयार कीजिए प्रभु। हालेलुया। प्रभु तेरी महिमा के लिए इन सारी बातों को आपके चरणों में रखते हैं प्रभु, यीशु के नाम में प्रार्थना करते हैं, इसे कबूल करें। आमीन, आमीन।